अगर हम लोग बात करते हैं लास्ट लेक्चर की, तो वहाँ पे हम लोगों ने डिस्कस करा था पॉपुलर मेथड के ऊपर। मैंने आपको बताया था कि यार फॉल्ट लोकेशन को पता करना ना कि कितनी दूर पे फॉल्ट हुआ है, एक एक चैलेंजिंग टास्क था, क्योंकि अगर हम लोग इन टेस्ट इन स्पेशलाइज मेथड का इस्तेमाल ना करें तो पूरी ज़मीन खोदनी पड़ जाएगी ये पता करने के लिए, ठीक है। तो पिछले से पिछले लेक्चर में ये देखा था कि कौन सा फॉल्ट हुआ उसको निकालने के तरीके, देन उसके बाद कितनी दूर पे फॉल्ट हुआ है वो निकालने के तरीके में murray loop test डिस्कस करा था, ठीक है। हमने बहुत डिटेल में जाना था murray loop test के अंदर, एक हेल्दी केबल डाल के हमने सारा काम करा था और टेस्ट एंड पे खड़े होके फार एंड तक हम लोगों ने एक हेल्दी केबल बिछाई थी। देन उसके बाद murray loop का जो पूरा कॉन्सेप्ट था वो क्या था कि जो तुम्हारा सिस्टम है, जो फॉल्टेड केबल है, उसके अंदर अननोन रेजिस्टेंस जो फाइंड आउट करना है, ठीक है, अननोन रेजिस्टेंस, इसको फाइंड आउट करने के लिए व्हीट स्टोन ब्रिज का सहारा लिया था। तो इन्होंने क्या करा था, पूरे के पूरे सेटअप को व्हीट स्टोन ब्रिज में कन्वर्ट कर दिया था और उससे हमने इस एक्स यानी कि अननोन रेजिस्टेंस जो कि हमें पता रहा था कि कितना अननोन रेजिस्टेंस है, इसको फाइंड आउट कर ले रहे थे। तो रेजिस्टेंस फाइंड आउट कर रहे थे, देन इसको कन्वर्ट कर ले रहे थे लेंथ में। तो यहाँ से हमें पता चल जा रही थी कितनी दूर पे फॉल्ट हुआ। यही सब चीज़ें हमने करके लास्ट लेक्चर में देखी थी। नाउ आज के लेक्चर में हम लोग बात करेंगे दूसरे मेथड के बारे में जो कि varley loop test method, ठीक है। तो varley loop test method क्या है, लगभग लगभग सिमिलर होता है murray loop test की तरह, ठीक। इसके अंदर भी व्हीट स्टोन ब्रिज वाला कॉन्सेप्ट हम लोग सेम इस्तेमाल करेंगे, बैलेंस वैलेंस करके काम करेंगे। डिफरेंस क्या है, तो दो डिफरेंस है। सबसे पहले तो आर वन और आर टू, जो कि हमने ये जैसे कि murray loop test है, murray loop test में आर वन और आर टू ये जो वेरिएबल थे, इसमें varley loop test method में इन दोनों को कांस्टेंट ले लेना है, ठीक है। तो फिक्स कर दिया हमने, फिक्स मतलब कांस्टेंट ले लिया है। तो एक तो ये चेंज कर दिया, ठीक है। दूसरा चेंज हमने क्या करा, एक वेरिएबल रेजिस्टेंस एस हमने इंसर्ट कर दिया फॉल्टेड केबल में। तो ये जो फॉल्टेड केबल थी अभी तक murray loop test में ये डायरेक्टली कनेक्ट होती थी गैल्वेनोमीटर से, लेकिन अब क्या करेंगे varley loop test में ये जो गैल्वेनोमीटर है यहाँ पे केबल कनेक्ट करने से पहले एक वेरिएबल रेजिस्टेंस एस को हम लोग डाल देंगे। ये है तुम्हारी फॉल्टेड केबल, समझ में आ रही बात है, फॉल्टेड केबल। तो ये थोड़े से दो चेंज हम लोगों ने करे हैं, कोई बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करे हैं, ठीक है। तो क्यों, क्योंकि यार देखो वेरिएबल रेजिस्टेंस तो तुम्हें लेना ही पड़ेगा। अब तुम murray loop test में दो मैं दो वेरिएबल रेजिस्टेंस ले रहे थे आर वन आर टू, इसके अंदर सिंगल वेरिएबल रेजिस्टेंस से हम लोग काम चला लेंगे, ठीक है। तो जरा देखते हैं कैसे काम करता है, इसको जरा समझते हैं। तो varley loop test method का कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर है पूरा। तो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे शॉर्ट सर्किट फॉल्ट के केस में, शॉर्ट सर्किट नहीं, अर्थ फॉल्ट, अर्थ फॉल्ट में शॉर्ट सर्किट लोगे तो उसमें भी सेम ऐसा ही हम लोग उसका प्रोसीजर भी है। तो हम लोग केवल अर्थ फॉल्ट के बारे में बात कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा यही पूछा जाता है। जब अगर शॉर्ट सर्किट की बात होगी तो उसमें भी सेम यहाँ पे यही कॉन्सेप्ट रखना होगा, बस इस तरीके के स्ट्रक्चर को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हमारे पास स्ट्रक्चर दिया हुआ है। अच्छा देखो हमने क्या करा है, ये हमारा जो वोल्टेज सोर्स था वी, ठीक है, जिससे हम पूरे व्हीट स्टोन ब्रिज को चला रहे थे, इसको हम लोगों ने क्या करा है, पहले हमने वन से कनेक्ट कर दिया है, दो टर्मिनल बना दिए वन एंड टू। तो एक बार वन से कनेक्ट करेंगे और एक बार टू से कनेक्ट करेंगे। एक तो ये चेंज हमने कर दिया, ये लगा दिया वेरिएबल रेजिस्टेंस एस और आर वन आर टू जो है इनको कांस्टेंट ले लिया है। देखो यहाँ पे कोई सिंबल यूज नहीं कर रहे ना, तो these are the constant, ठीक है। अब करना क्या है, तो जब हम सबसे पहले इस varley loop test को स्टार्ट करेंगे तो हमें सिंपली क्या करना है, सब कुछ जैसे murray loop में पीछे हमने किया था, अब इसमें क्या करना है हम लोग को, स्विच के, ठीक है, ये जो के वाला स्विच है इसको वन से कनेक्ट कर लेना है, ठीक है, स्विच को वन पे पोजीशन पे करना है। और क्या करना है, दूसरा काम एस को वेरी करना है। एस को हम लोग क्या करेंगे, रियोस्टेट को वेरी करेंगे। कब तक वेरी करेंगे, जब तक कि गैल्वेनोमीटर जी ये जो है ये एब्सोल्युटली जीरो डिफ्लेक्शन नहीं दिखाने लगता, समझ में आ रही बात ये, तब तक हम इसे वेरी करते रहेंगे। अच्छा, अगर हम इसकी व्हीट स्टोन ब्रिज की बात कर लें तो देखो ये है गैल्वेनोमीटर, गैल्वेनोमीटर के दो सिरे आर वन आर टू, तो गैल्वेनोमीटर दो सिरे आर वन आर टू, ठीक है। देन यहाँ से निकला है वोल्टेज सोर्स, ये निकला आपका वोल्टेज सोर्स। अच्छा, ये नॉब जो है इसकी पॉइंटर वो वन से कनेक्ट है, वन क्या है, ग्राउंडेड है, तो यानी कि वोल्टेज सोर्स हमने यहाँ पे ग्राउंड कर दिया, ठीक है, क्लियर हो गया, वोल्टेज सोर्स ग्राउंडेड है। अच्छा, अगर हम आगे चलते हैं तो ये हुआ है फॉल्ट यहाँ पे, this is your fault location, हमें नहीं पता कितनी दूरी पर हुआ है, ठीक है, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी मान के चलते हैं L X, L X be the distance from the test point to the faulted zone, ठीक है, ये हम मान के लेते हैं, इस, इस तरीके से मान लेते हैं इसमें ना। अब देखो बहुत ध्यान से समझना, यहाँ से यहाँ तक ये पॉइंट ग्राउंडेड है तो इस पॉइंट ग्राउंड कर दी, और यहाँ से यहाँ तक का यानी कि हेल्दी केबल जो हमने ली थी और जो ये वाली, अ, पर्टिकुलर केबल बची हुई है, इस पूरे का रेजिस्टेंस हमने ले लिया आर, सिंपल हो गया, ठीक है। अब देखो यहाँ से आगे कहानी चेंज आ जाता है, तो यहाँ से ये जो पॉइंट है इसकी रे-, इसका रेजिस्टेंस कितना है, अननोन रेजिस्टेंस एक्स है, एक्स लिख दिया। देन इसी के साथ ये सीरीज में रेजिस्टेंस जुड़ा हुआ है एस, तो यहाँ पे एस लिख दिया, ठीक है। अच्छा, एस वन क्यों लिखा है इसको जरा समझ लो अच्छे से ध्यान से। तो ये हमने लिख दिया यहाँ पे एस। अब होगा क्या, हम एस को वेरी करेंगे और तब तक वेरी करेंगे जब तक जीरो डिफ्लेक्शन नहीं आ जाता। तो सबसे पहले तो व्हीट स्टोन ब्रिज क्लियर हो गया, तो यहाँ से हमने इसको व्हीट स्टोन ब्रिज इस तरीके से बना लिया, जैसे murray loop में पीछे बनाया था वैसे ही varley loop में हमने यहाँ पे बना दिया। क्लियर हो गया, यहाँ पे किसी भी तरीके की कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, कन्फ्यूजन, ठीक। बस अंतर क्या आया, अंतर यहाँ पे एस वन आ गया है, जो एस यहाँ पे हमने कनेक्ट करा था। अच्छा, एस वन क्या दिखा रहा है, तो इसको जरा आगे समझते हैं। तो जब हम ब्रिज को बैलेंस करेंगे तो जिस, अ, रेजिस्टेंस पे ब्रिज बैलेंस होगा उस रेजिस्टेंस को एस की को हम लोग एस वन से डिनोट कर रहे हैं। देखो हमें हमने पीछे बताया S is a variable resistance, S क्या है, वेरिएबल रेजिस्टेंस है, तो इसकी मल्टीपल वैल्यूज हो सकती हैं। तो जिस भी वैल्यू पे गैल्वेनोमीटर जीरो डिफ्लेक्शन दिखाएगा बस उसी पॉइंट को वो जो पर्टिकुलर रेजिस्टेंस होगा एस का, उसको हम डिनोट कर रहे हैं एस वन से, ठीक है। तो एस वन यहाँ से आया पिक्चर में, तो एस वन क्लियर हो गया होगा ना। अगर हम गैल्वेनोमीटर जीरो दिखा रहा है तो हमारा ब्रिज जो है वो बैलेंसिंग कंडीशन में, अगर ब्रिज बैलेंस है तो R one by R two, simply R one by R two equal to R upon X plus R S one, ठीक है, ये कंडीशन हो गई, ठीक। अब यहाँ को इसको सॉल्व कर लो, प्लस वन कर लो दोनों तरफ, तो अगर प्लस वन करोगे तो ऊपर भेज दो R one plus R two divide by R two, then R plus X plus S one upon में एक्स प्लस एस वन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, प्लस वन करके इस तरीके से हमने बना लिया। यही हमने सेम पिछले केस में भी किया था, पिछले लेक्चर में ना। अब क्या करना है, एक्स प्लस एस वन को यहाँ भेज दो और इनको ऊपर नीचे भेज दो। तो ये हमने क्या करा, अगर एक्स प्लस एस वन को यहाँ ले लिया तो R plus X plus S one से मल्टीप्लाई कर देंगे are to की यहाँ पे, ठीक है, और R one plus R two ये पूरा का पूरा नीचे आ जाएगा। तो हमने क्या करा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर ली बस। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया, अब एस वन को इधर भेज दो, एस वन को इधर भेजोगे तो एक्स इक्वल टू, इसको अगर अंदर मल्टीप्लाई कर लूँ तो आर आर टू आ जाएगा, then आर टू एक्स आ जाएगा, then are to S one आ जाएगा, और एस वन को इधर भेज दिया है तो माइनस एस वन आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, सिंपल मैथ्स है। देन आप क्या करोगे, ये जो माइनस एस वन आया इसको अगर अंदर मल्टीप्लाई करना है तो देखो यहाँ तक की इक्वेशन तो आई थी, माइनस एस वन था, अब अगर माइनस एस वन है और नीचे क्या है समथिंग अपॉन में R one plus R two, तो अगर हम इसको कॉमन डिनोमिनेटर लेंगे तो आर वन आर टू की यहाँ पे मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, R one plus R two, वही कर दिया है। तो एस आर वन माइनस में माइनस का एस आर टू, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। नाउ अगर हम इसको बड़े ध्यान से देखें तो आर टू एस वन ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, तो बचा क्या रह गया यहाँ पे, अगर हम इसको ध्यान से देखें तो R two R plus R two X minus R one S one, अब इसमें से आर टू कॉमन ले लिया तो R plus X minus R one S one upon में R one plus R two. ना ये आ गई इक्वेशन वन निकल के, ठीक है, क्लियर हो गया। तो हुआ क्या, हमने जो varley loop test था इसके अंदर पहले नॉब को वन पॉइंट से कनेक्ट करा था, देन ब्रिज बनाया, ब्रिज बना के हमने जब बना के देखा तो ब्रिज में ये वाला जो एंड था इसमें एस वन और आ गया था एक्स, और यहाँ पे आया था आर, और यहाँ से ग्राउंडेड था, यहीं तो फॉल्ट हो रहा था अर्थ फॉल्ट इस पर्टिकुलर पॉइंट से, ठीक है। तो हमने जब इसको बैलेंस आउट करा तो एक इक्वेशन तो ये निकल के आ गई सिंपली, ठीक है, क्लियर हो गया। नाउ एक इक्वेशन ये आ गई, लेकिन अभी भी अनसॉल्व इक्वेशन है क्योंकि इसके अंदर मल्टीपल वेरिएबल रेजिस्टेंस है, क्योंकि ना तो हमें आर का पता चल रहा है, ठीक है, हमें केवल आर वन और आर टू को पता है, ठीक है, ना तो हमें आर का पता चल रहा है ना एक्स का पता चल रहा है, तो दो जगह एक्स आ रहा है ना, समझ में आ रही बात ये। तो अब क्या करना है, तो अब हम दूसरी पोजीशन पे जाएंगे, अब की नॉब सेट, सेट करेंगे टू पर, ठीक है, टू पे सेट करेंगे। तो now switch K shift to position two, knob अपनी टू पे सेट करेंगे। तो इससे क्या होगा, अब जिस टू पे सेट करेंगे तो वापस से व्हीट स्टोन ब्रिज बनेगा, ठीक है, तो वापस से व्हीट स्टोन ब्रिज जो बनेगा उसको हम फिर से बैलेंस करेंगे by varying the resistance S. तो अगेन हम लोग जब इसको नॉब टू पे शिफ्ट करेंगे तो पहला वाला केस जो था वो चेंज हो गया, तो अब गैल्वेनोमीटर कुछ डिफ्लेक्शन दिखाने लगेगा। तो उस डिफ्लेक्शन को जीरो करने के लिए वापस से हम लोग क्या करेंगे, एस को पकड़ के हिलाएंगे, नॉब उसकी एस को वेरिएबल, एस क्या है वेरिएबल रेजिस्टेंस है, तो एस की वैल्यू को हम लोग चेंज कर करके देखेंगे जिस पे हमें गैल्वेनोमीटर जीरो डिफ्लेक्शन दे दे, तभी तो बैलेंस ब्रिज बैलेंस होगा। तो एस जो हम चेंज करके देखेंगे, मान के चलते हैं वो एस टू की पॉइंट पे जीरो वैल्यू दे रहा है, गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन जीरो दे रहा है, तो एस टू हम लोग नया व्हीट स्टोन ब्रिज जो बनाएंगे उसमें एस टू वैल्यू ले लेंगे। तो इसका जरा व्हीट स्टोन ब्रिज ड्रॉ कर लेते हैं। तो देखो सिंपल है, गैल्वेनोमीटर के पहले गैल्वेनोमीटर बना लो, ठीक है, दो सिरे आर वन आर टू, तो ठीक है R one and this one is the R two, यहाँ पे लगा दिया वोल्टेज सोर्स वी, ठीक है, वी लगा दिया। अब ये वी जो गया है ये किस पॉइंट पे जुड़ा है जाके, ये एक्स वाले पॉइंट पे जुड़ा है, यहाँ पे यहीं तो जुड़ा है, ठीक है। तो भाई इसका जो है ये वाला पॉइंट, अब ये ग्राउंड नहीं हुआ है, ये जो वी हमने लिया है ये आपकी कहाँ जाके जुड़ा है, ये जाके जुड़ा है जिस पॉइंट पे, ठीक है, वहाँ से एक सिरा निकला है गैल्वेनोमीटर और एस के बीच में, तो ये हो गया गैल्वेनोमीटर और एस के बीच का पॉइंट जिसको एस टू कह रहे हैं। और ये वाला जो पॉइंट है ये कितना हो गया, एक्स प्लस आर।
आर और एक्स, समझ में आ रही? So that is the different different Wheatstone bridge. समझ में आ रही बात है कैसे बनाना है आपको व्हीट स्टोन ब्रिज? तो सिंपली करना क्या है, आपको गैल्वेनोमीटर पकड़ लेना है, गैल्वेनोमीटर के दोनों सिरे जोड़ देने और जहाँ से भी ये वोल्टेज सोर्स आपका टच हो रहा है, मतलब इस पर्टिकुलर पॉइंट को, वो हमें जोड़ देना है, ठीक है। व्हीट स्टोन ब्रिज समझ में आ गया कैसे बनाया, तो ये हो गया व्हीट स्टोन ब्रिज। तो देखो तो यहाँ पे एस टू आ गया, यहाँ एक्स और आर आ गया। तो अब पहले एक्स इधर था, अब की एक्स उधर है, ठीक है, समझ में आ गया, क्लियर हो रहा है यहाँ पे, समझ में आ रही होगी बात ये। इसका देख लो एक बार, इसको भी बता दे रहा हूँ, अगर बहुत लोग यार, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिन्हें ये डाउट रहता है, तो मेरा काम है मैं सबको कवर करूँ। अगर आपको समझ में आ गया तो थोड़ा सा फॉरवर्ड कर लेना, जिन्हें नहीं समझ में आया व्हीट स्टोन ब्रिज कैसे बना वो भी समझ लो, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अगेन गैल्वेनोमीटर हमने पकड़ा जी, गैल्वेनोमीटर पकड़ लिया, ओके। अब दोनों सिरों पे एक लगा दी आर वन, एक लगा दी are to, यही तो है गैल्वेनोमीटर। यहाँ से निकाल दिया वोल्टेज सोर्स we. अब यहाँ तक की तो कहानी आ गई, ठीक है। वीट, अब व्हीट स्टोन ब्रिज किससे जुड़ा हुआ है, ग्राउंड से, तो ये ग्राउंड दे दिया इसे, ठीक है। नाउ अब पकड़ते हैं हेल्दी केबल, तो गैल्वेनोमीटर का एक सिरा जुड़ा है एस से, नीचे वाला सिरा जुड़ा हुआ है एस से, और ऊपर वाला सिरा जुड़ा हुआ है आर से, ठीक है। अब ये एस से जुड़ा है, देन उसके बाद एक्स भी है इसके अंदर, तो इसके अंदर एक्स भी है, और आर वाले में सीधे हमारा ग्राउंडेड पोर्शन है, तो आर वाला तो ऐसे ही आ गया, ये वाला पोर्शन हमने क्या करा, ग्राउंड कर दिया, ठीक है। तो सर्किट कहाँ कंप्लीट हो रहा है, ground to ground circuit complete हो रहा है। तो ये हो गया तुम्हारा ये वाला व्हीट स्टोन ब्रिज, समझ में आ रहा है। तो आई होप समझ में आ गया कैसे मैंने व्हीट स्टोन ब्रिज बनाया। नाउ अब आगे चलते हैं, वापस से अपने टारगेट पे आते हैं। अब देखो हमने ये व्हीट स्टोन ब्रिज बना दिया, ठीक है। अब ये व्हीट स्टोन ब्रिज है, अगेन एस टू क्या है, अब एस यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे एस होगा। अब जब मैं इसको क्या करूँगा, शिफ्ट करूँगा, तब तक कि गैल्वेनोमीटर जीरो रीडिंग ना देने लगे। तो जिस रेजिस्टेंस पे गैल्वेनोमीटर जीरो रीडिंग देगा वो वैल्यू है एस टू, ठीक है, समझ में आ गई। तो ये हो गया एस टू। ना अब एस टू मिल गया हमें। अब क्योंकि अब भैया जो हमारे सामने आप ब्रिज देख रहे हो ये क्या है, ये बैलेंस है। अगर ब्रिज बैलेंस है तो कंडीशन क्या होती है, R one by R two equal to यहाँ पे कितना है, आर प्लस एक्स अपॉन में एस टू। तो वही कंडीशन यहाँ लिख दी है, यहाँ लिख दी है, ठीक है। अब इस इक्वेशन को सॉल्व कर लो, तो इसको ऊपर भेज दो तो आर वन एस टू आ गई, और इसको यहाँ भेज दो तो R two R plus X आ गया, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पे। इसको इक्वेशन को नाम दे देते हैं इक्वेशन टू, ठीक है। ये दो इक्वेशन मिल गई, एक इक्वेशन हमें ये मिली थी वन और एक इक्वेशन ये मिल गई टू। नाउ अब क्या करेंगे हम लोग, कंपेयर करेंगे इक्वेशन वन एंड इक्वेशन टू को, ठीक है। तो जब दोनों इक्वेशन को कंपेयर करोगे तो एक इक्वेशन ये निकल के आई थी, यहाँ पे एक्स की वैल्यू निकल के आई थी R two R plus X minus R one S one upon में R one plus R two, और यहाँ निकल के आई है R one S two equal to R two R plus X. अब देखो इतना पोर्शन और ये देखो ये वाली इक्वेशन का पोर्शन सेम है, तो ये आर वन एस टू इसको यहाँ प्लेस कर दो। तो अगर हम ऐसा करेंगे तो X equal to R one S two minus R one S one divide by R one plus R two, ठीक है। तो ये आ गई क्वेश्चन, ठीक है, समझ में आ रही बात ये। तो सिंपली हमने दोनों कंपेयर करा, ये क्वेश्चन निकल के आ गई, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो यहाँ से हमारा ये अननोन रेजिस्टेंस जो है वो हम फाइंड आउट कर सकते हैं। देखो हमें आर वन पता है, हमें आर वन पता है, हमें are to पता है, हमें एस वन पता है, हमें एस टू पता है, ठीक है, क्योंकि ये सारे के सारे नोन थे। अननोन क्या था, आर अननोन था, ठीक है, और एक्स अननोन था।
तो हमने इस इक्वेशन का इस्तेमाल, दोनों इक्वेशनों का यूज़ करके आर को पिक्चर से बाहर कर दिया। केवल अब हमारे पास एक अननोन रह गया एक्स और यहाँ से हमने उसे सॉल्व कर लिया। तो अब क्या हुआ, varley loop test में जो अननोन रेजिस्टेंस था एक्स, उसको हमने इस इक्वेशन से फाइंड आउट कर लेना है, ठीक है। ये इक्वेशन हो गई निकल के, इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, इसको अपने फॉर्मूला कॉपी में नोट कर लेना। ना अगर इन टर्म्स ऑफ लेंथ की बात करें तो लेंथ की बात कर लो तो L X equal to X by R metre, समझ में आ रही है। यहाँ पे, यहाँ पे ये जो आर है बहुत इंपॉर्टेंट है, is the resistance of the cable per metre length की बात हो रही है, यानी कि अगर हम लोग पर मीटर लेंथ लेते हैं तो, और अगर पर मीटर लेंथ नहीं लेते हो, अगर जैसे कि हमने पीछे जो पुराना मेथड था murrey loop, उसके अंदर हमने क्या करा था, आ, उसके अंदर हमने आ, जो रेजिस्टेंस यूज़ करा था वो कितना था, वो हमने यूज़ करा था आर रेजिस्टेंस ऑफ अगर लेंथ, पूरी लेंथ ऑफ द केबल, यानी कि पूरा जो हेल्दी केबल था, हेल्दी केबल उसका रेजिस्टेंस या जो फॉल्टेड केबल था, दोनों एक ही से लिए थे हमने, फॉल्टेड केबल दोनों का रेजिस्टेंस हमने सेम लिया था आर आर, ठीक है। तो अगर R is the resistance of the complete cable, अगर ऐसा है तो फॉर्मूला आ जाएगा आपका जितनी दूरी पे फॉल्ट हुआ, L X is the distance of fault from the test site, distance कितनी दूर पे फॉल्ट हुआ है टेस्ट साइट से, इक्वल टू एक्स, ठीक है, अननोन रेजिस्टेंस एक्स जो हमने यहाँ से निकाल लेना है, डिवाइड बाई आर सी, यानी कि केबल का पूरा resistance of the L length cable into length of the cable, कि उसकी जितनी भी उसकी लेंथ है। लेकिन अगर आपको केवल ये दे रखा है पर यूनिट लेंथ दे रखा है, resistance per unit length, resistance of cable per metre length, per metre length का अगर रेजिस्टेंस दे रखा है, सिंपली आपको दे रखा है कि भैया जो हम केबल यूज़ कर रहे हैं जिसमें फॉल्ट आया है उसका एक मीटर का रेजिस्टेंस है वन ओम, ठीक है, तो this should be the resistance. तो ये वाला फार्मूला यूज़ करेंगे। तो दोनों फार्मूले मैंने करके यहाँ पे दिखा दिए हैं, क्लियर हो गया यहाँ पे, आयु समझ में आ गया होगा ना। अगर हम कंपेयर कर लें कि भाई कहाँ कौन सा यूज़ करेंगे, तो murrey loop, ठीक है, murrey loop का इस्तेमाल करेंगे हम लोग वेरिएबल रेजिस्टेंस, जब हमारा वेरिएबल, सॉरी एक मिनट, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कंपैरिजन की, तो ज़रा देख लें, कंपेयर कर लेते हैं, नीचे वाले मैंने डिस्कस करा हुआ है, तो कंपेयर कर लेते हैं सबसे पहले। तो murrey loop में क्या अंतर था, murrey loop के अंदर वेरिएबल रेजिस्टेंस आर वन और आर टू थे, जबकि varley loop के अंदर वेरिएबल रेजिस्टेंस एक वेरिएबल, सिंगल वेरिएबल रेजिस्टेंस है जो कि एस। तो इसके अंदर दो वेरिएबल रेजिस्टेंस है और इसके अंदर एक वेरिएबल रेजिस्टेंस है, ठीक है। और याद रखना ये जो एस है ये कहाँ पे inserted along the faulted cable, ये जो थे ये अलॉन्ग द गैल्वेनोमीटर थे, और यहाँ पे जो हमने इंसर्ट करा है एक सिंगल रेजिस्टेंस वेरिएबल, वो कहाँ करा है, along the faulted cable insert करा है। दूसरा सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसके ऊपर क्वेश्चन भी आया हुआ है कि भैया कहाँ कौन सा यूज़ करेंगे, मुरे है वार्ले है, तो भैया क्यों ज़रूरत पड़ी वार्ले की, हम वार्ले मेथड क्यों यूज़ करें। तो जब भी फॉल्ट रेजिस्टेंस लो होगा तब तो murrey loop यूज़ कर लेंगे, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर फॉल्ट रेजिस्टेंस ज़्यादा है तो ऐसे केस में varley loop का इस्तेमाल करेंगे। अब फॉल्ट रेजिस्टेंस सर ये तो बताया ही नहीं, तो इसको ज़रा समझ लो बहुत अच्छे से, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
आपको याद होगा ये हमने यूज़ करा था murray loop test में। तो मैंने क्या करा था, ये जो फॉल्टेड के, ये जो केबल थी हमारी फॉल्टेड केबल, याद है मैंने ऐसे करके बना दिया था अर्थिंग, ठीक है। एंड then यहाँ पे हमने एक साउंड केबल ये सब बनाई थी। तो यहाँ पे जो मैंने अर्थिंग ली है, देखो ये जो है ना अर्थिंग हो गई, ये जो अर्थ फॉल्ट हुआ है, ये अर्थ फॉल्ट जीरो रेजिस्टेंस का भी हो सकता है, ठीक है, जीरो रेजिस्टेंस, और इसका कुछ रेजिस्टेंस ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। तो समझ में आ रही बात ये, तो ये होता है fault resistance, this is what you called fault resistance, fault resistance. देखो यहाँ पे पिक्चर मैंने बताया अर्थ फॉल्ट, ठीक है। तो अर्थ फॉल्ट हुआ है ना, तो अर्थ फॉल्ट को मैंने सिंपली ऐसे करके शॉर्ट नहीं करा है, ये तो हो गया अर्थ के अंदर अगर शॉर्ट हो गया होता, ठीक है, अर्थ के साथ शॉर्ट नहीं है, बल्कि क्या करा है हमने एक कुछ वर्टिकल फॉल्ट रेजिस्टेंस को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो जो मैंने इस तरीके से केबल बना रखी है, यहाँ पे क्या है, ये जो हो गया ये रिप्रेजेंट कर रहा है फॉल्ट को। तो अगर हम फॉल्ट की एनालिसिस करें तो फॉल्ट का अपना भी कुछ रेजिस्टेंस हो सकता है भाई, जो फॉल्ट हो रहा है, तो ये जो अपना रेजिस्टेंस है उसको हम कह देंगे रेजिस्टेंस ऑफ फॉल्ट। तो अगर आर एफ की वैल्यू, अगर फॉल्ट रेजिस्टेंस की वैल्यू कम है, ठीक है, स्मॉल है, लो है, तो, तो murray loop बहुत अच्छा है। लेकिन अगर फॉल्ट रेजिस्टेंस की वैल्यू हाई है तो ऐसे केस में varley loop test के साथ हम लोग जाएंगे। क्लियर हो रहा है? So that is the difference. तो आइए समझ में आकर ना, केबल के अंदर दोनों टेस्ट मेथड मैंने यहाँ कंप्लीट कर दिए हैं। अगर आपको पसंद आए हैं तो लाइक कर देना, ठीक है। अगर इसकी पीडीएफ कॉपी चाहिए कलर्ड फॉर्म में तो आप हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, प्राइम मेंबरशिप को। बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है, काफ़ी लोग, सौ से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं उस पर, तो आप लोग उसका फ़ायदा उठाएं। कंप्लीट अगर चैनल का फ़ायदा उठाना चाहते हैं, साथ ही साथ क्योंकि वहाँ पे ना मैं प्रीवियस ईयर के पेपर भी सॉल्व कराता हूँ और प्रीवियस ईयर यूथ पब्लिकेशन के वीडियोज़ भी वहाँ पे पड़े हुए हैं, तो जाके देखो यार, उसका फ़ायदा उठाओ। बहुत ही मिनिमम चार्जेस रखे हैं, मैं जानता हूँ कि स्टूडेंट के पास पैसे नहीं होते, तो इसीलिए मिनिमम ही कॉस्ट रखी गई है, ठीक है। आपने अपना कीमती समय दिया, अगेन उसके लिए धन्यवाद। लेक्चर पसंद आया तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। Thank you.